सो हे एवरीवन, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका बहुत कम स्कोर आ रहा होगा एंड अभी वो क्या करेंगे, वो जो टॉपिक्स उनको नहीं आते physics में, chemistry में, उनकी तरफ भागने की कोशिश करेंगे। एक बात मेरी याद रखना, biology सिलेक्शन करवाता है, physics and chemistry rank improve करवाते हैं। जो भी स्टूडेंट्स इस टाइम पे वीक चल रहे हैं, स्ट्रांग चल रहे हैं, वेल एंड गुड, आप इस वीडियो से थोड़ा बहुत आपको फ़ायदा होगा, लेकिन मेनली मैं उन बच्चों की बात कर रही हूँगी जो इस टाइम पे 300 से लेके वो 500 रेंज के आसपास तक उसके बीच में चल रहे हैं। And there is a high chance कि आप बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट अगले 40 दिन में ला सकते हैं। सी 620 अपना सेफ स्कोर है, इतना मिनिमम हमको लाना ही लाना पड़ेगा, ठीक है। अब biology के अंदर आपको कम से कम 340 प्लस, अगर आपकी physics 130 के आसपास की ही है, and I believe maximum students की जितने भी NEET में होते हैं उनके इसके आसपास की होती है, chemistry में 150 के आसपास, तो बायो को जो तुमको अगले एक महीने में फोकस करना है, उसको जो इंपॉर्टेंस देनी है, that is going to be on another level. Getting me right? एक सिंगल चैप्टर आप नहीं छोड़ सकते, क्योंकि 340 नंबर लाने का मतलब है 85 प्लस सही क्वेश्चन करना। और मैं पूरी ढंग से डिटेल में इस वीडियो में strategy बताने वाली हूं कि कैसे हम कर सकते हैं, कैसे मैं तुमको चीजें करवाने वाली हूं, ध्यान से सुनते जाना। सबसे पहली बात, 21 मार्च मेरे समय में भी वो दिन था जब मैंने, मैं हर बार इस बात को बोलती हूँ कि मैंने एलन में मैं उस टाइम पे पढ़ती थी, एलन के मॉड्यूल्स उठाकर फेंक दिए थे एंड फाइनली सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट कर दी थी। और मैं ऐसी सिचुएशन पे थी कि मैंने हार्डली 3 से 4 चैप्टर एनसीईआरटी के पढ़ रखे थे, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ रखा था। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे सोचेंगे कि मेरे को एलन के मॉड्यूल्स आते होंगे, यार तुम कितनी भी कोशिश कर लो, उन मॉड्यूल्स के अंदर इतना ज़्यादा है कि आपको समझ ही नहीं आएगा कि कौन सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसको मुझे दिमाग में रिटेन करना है। हो सकता है जो इंपॉर्टेंट है वो आप भूल चुके हो और जो नहीं है उसके रट्टे मार रहे हो। And I was doing the same. उसके बाद 30-40 दिन मैंने फुल फोकस लगाया, 320 नंबर मेरे थे, ठीक है। तुम लोग मेरी गलतियों से सीख के 340 आराम से ला सकते हो। बायो में 340 लाना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, साथ में मिलकर लेकर आएंगे, ठीक है। सबसे पहली बात, सिर्फ एनसीईआरटी उठा लो, हाथ जोड़ के मैं बोल रही हूँ, अदरवाइज 5 मई को शाम को 5 बजे ये वीडियो, ये लाइंस तुमको याद आ रही होंगी कि उसने बोली तो सही बात थी। इतने कॉन्फिडेंस से बोल रही हूँ, खुद इस exam को क्रैक करने का एक्सपीरियंस है, दो बार, मतलब एक बार गलत करने का और दूसरी बार उन गलतियों से सीख के चीज़ों को ठीक करने का। और उसके बाद पिछले चार साढ़े चार साल से हम साढ़े चार साल से यही दिख रहे हैं, लाखों बच्चे हमने देखे हैं, ठीक है। तो इस गलती को मत करना। कैसे आपको करना है, अगर आपको कोई चैप्टर नहीं आता उसका वन शॉट देख लो। बायो में 2 से 2.5 घंटे का वन शॉट काफ़ी है।
अभी आपका फोकस साम दाम दंड भेद उस चैप्टर को रटने पे होना चाहिए, ना कि उसको बहुत ज़्यादा समझने पे, एक्सेप्ट फ्यू चैप्टर्स जिसको मैं अभी बताऊंगी। जैसे ही आपने वो वन शॉट देखा, हल्का सा उसके नोट्स अपने पास यहाँ पे रखो। उन नोट्स को आपको नहीं पढ़ना, आपको पढ़नी NCERT ही है। उसके बाद DPPs मैं अपने Telegram चैनल के ऊपर हर चैप्टर की आपको दे दूंगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे Telegram का लिंक मिल जाएगा, आपको हर चैप्टर की डीपीपी आ जाएगी, जिसमें पास्ट ईयर क्वेश्चंस प्लस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे को लगते हैं आ सकते हैं, दोनों इंक्लूडेड होगा। आपको ज़रूरत नहीं है अलग से पास्ट ईयर करने की, आप ये सिर्फ डीपीपी कर लेना, मच मोर देन इनफ। अभी ये ऐसे चैप्टर्स हैं जो थोड़ा सा या तो बहुत रटना इनमें लगेगा या फिर थोड़ा सा समझने का इनमें लगेगा, जैसे मॉलिक्यूलर, मेंडेलियन जेनेटिक्स, बायोमोलिक्यूल्स, ठीक है, ये समझने वाले चैप्टर्स हैं, तो इनका आपको डिटेल्ड वन शॉट देखोगे तभी आपका काम चलेगा, अदरवाइज वो चैप्टर आपको मोटा मोटी समझ में नहीं आएगा। इसके अलावा plant kingdom, animal kingdom, morphology, structural organisation में कॉकरोच आ जाता है, फ्रॉग आ जाता है, तो वो चैप्टर बड़े हो जाते हैं। इनको आप पूरा यूनिट का वन शॉट देख के कभी नहीं कर सकते। ये चैप्टर्स का स्क्रीनशॉट ले लो, इनको इंडिविजुअली करना। और ये ऐसी यूनिट्स हैं एक्सेप्ट क्लास इलेवेंथ, सॉरी मैंने यहाँ पे नीचे हर किसी को क्लास ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ लिख दिया, यहाँ पर क्लास इलेवेंथ। क्लास इलेवेंथ की ये यूनिट आप थोड़ी सी अलग अलग चैप्टर वाइज करना चाहो तो आपकी मर्जी है, लेकिन मेरे को ऐसे लगता है ये सारी यूनिट्स यूनिट के वन शॉट में की जा सकती हैं, यानी कि पूरी की पूरी यूनिट का अगर आप वन शॉट देखोगे उसके बाद अपनी एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट करोगे, you can easily do it. Trust me, आपको एक लेक्चर देखने का मोटिव ये होना चाहिए कि उसके बाद आपकी जो याद करने की प्रोसेस हो उसकी स्पीड डबल हो जाए। आपको मोटा मोटी एक टीचर ऐसा होना चाहिए अभी आखिरी समय में जो तुमको लेक्चर वहीं के वहीं याद करा के भेज दे, not just for the sake of कि ठीक है हम आ गए, हमारे क्लास में बच्चे आ गए, आके आ, चले जाएंगे बस, ठीक है हमने हर टॉपिक टच कर दिया और बच्चों को लग रहा है हमने सब करा दिया। यार मैंने खुद ही exam crack किया है, मेरे को खुद पता है बीइंग अ स्टूडेंट इस समय पे आपको क्या ज़रूरत है। मैंने ये चैप्टर्स की पंद्रह पंद्रह दिन क्लास भी ली है, लेकिन अब क्या करके कितना कम समय हम एक लेक्चर को देख के मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकते हैं, उसके बेसिस पे मैंने ये बहुत सोच समझ के ये प्लान बनाया है। और अगर आप इसको फॉलो करते हो, इन यूनिट्स में हो सकता है आपके कुछ चैप्टर्स कंपैरेटिवली वीक हो, उनका आप डिटेल में भी देख सकते हो, लेकिन रफली यही प्लान आपको फॉलो करना चाहिए। 18 डेज के आसपास का ये प्लान बनेगा, जिसमें एक दिन कंप्लीट क्लास इलेवेंथ का सिलेबस का वन शॉट, एक दिन कंप्लीट क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस, फिर अगले 40 दिन में आपको सिर्फ 18 से 20 दिन क्लास लगानी पड़ेगी। उसके अलावा आप पूरा सेल्फ स्टडी कर सकते हो, क्योंकि अगर सिलेक्शन होगा तो सेल्फ स्टडी से। Now what is my plan?
मैं ये सेम पूरा का पूरा सिस्टम इसी सिस्टम के बेसिस पे तुमको इस NEET से पहले पढ़ा सकती हूँ, लेकिन पहले एक तो कल 22 मार्च को मैं मॉर्फोलॉजी की सारी फैमिलीज की एक रिकॉर्डेड वीडियो डालने वाली हूँ। उसके बाद 23 मार्च को एनिमल किंगडम, 24 मार्च को प्लांट किंगडम एंड 25 मार्च को बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन एग्जैक्टली 5 बजे से लेके, छोटा चैप्टर तो 2 घंटा, बड़ा चैप्टर तो 2.5 घंटा, इस क्लास के ऊपर, इसी चैनल के ऊपर आपकी ये फ्री क्लास रहेगी। मैं क्या चाहती हूँ, आप सुबह 7 बजे उठो, 5 बजे तक अपना physics chemistry खत्म करके रख लेना, 5 से 7:30 का समय मुझे दे देना और उसके बाद 2 घंटे के आसपास आपको वो चैप्टर एनसीईआरटी करने में लगेगा। एनसीईआरटी आपको कैसे करनी है, 10 मिनट्स प्लान फॉलो करना है। कैसे, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे आपने इस पेज को 10 मिनट डेडिकेट करनी है, सामने टाइमर लगाना है, अगली 10 मिनट में दूसरा पेज, अगली 10 मिनट में ये दोनों पेज फिर से, आधे घंटे में आपके 2 पेज, अगले आधे घंटे में ये दोनों 4 पेज एक घंटे में, फिर 4 पेज दूसरे घंटे में, फिर अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे 2.5 घंटे के अंदर आपका चैप्टर हो जाएगा। और कुछ पेजेस ऐसे होंगे जो 10 मिनट से पहले भी हो जाएंगे। 2 से 2.5 घंटे के अंदर आपकी उसके चैप्टर की पूरी की पूरी एनसीईआरटी हो जाएगी। आप ये 3 दिन मेरे पास आके देख लो, उसके बाद मैं कह ही नहीं रही तुम इन सब प्रोसेस के लिए मेरे ऊपर ट्रस्ट करो, ठीक है, तुम बस इन 3 दिन मेरे पास आके देख लो। मैं पूरा का पूरा best one shot, like trust me, अगर मैं तुमको फैमिलीज दिखाऊं ना, this is the research, all the research which I have done. This is Asteraceae family. पहले मैंने ब्लू पेन से एक जगह से कहीं पूरे नोट्स बनाए, फिर रेड से उसमें कटिंग्स, एडिंग्स, जितनी भी चीज़ें अपने पास करी, ठीक है। उसके बाद ऐसे सारी फैमिलीज, सारी फैमिलीज मैंने तुम लोगों की ऐसे ही बनाई हैं। उसके बाद फिर मैंने इसको पूरा फेयर आउट कर रही हूँ। अब फेयर आउट करने के बाद तुम लोगों के लिए आसान करने के लिए इस तरीके से एक चार्ट बनाया जा रहा है, कंपैरेटिव चार्ट, ताकि मैं तुमको याद करा सकूं। I am putting my almost, सिर्फ फैमिलीज में मेरे को 4 घंटा लगा है ये सब डिजाइन करने में, इधर उधर से आर्टिकल से रिसर्च करने में। I am putting my 4 hours on a chapter so that I can deliver the same thing in almost 1 hour और 1.5 आवर्स, ताकि आपके लिए चीजें जो हैं वो आसान हो जाए। अगेन ट्रस्ट मी, This will be, this can be life changing for you. Lecture attend कर लेना, सिर्फ तीन दिन मेरे ऊपर भरोसा करके देख लो, बहुत एक्सपेरिमेंट तुमने कर रहे होंगे। बाकी कल ये रिकॉर्डेड वीडियो डालूंगी, तुमको समझ भी आ जाएगा। और परसों तो हम लाइव मिलेंगे, लाइव क्लास होगी, मैं सामने लाइव बैठ के बात करूंगी। इसी यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना अभी के अभी। और इससे आपको पता भी चल गया आपको पढ़ना किस तरीके से है। तुमको मेरा लेक्चर नहीं भी देखना, जाने दो, तुम जैसे मैंने बोल दिया ऐसे पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद ये नोट्स मैं Telegram पे भेज दूंगी, बट मेरे नोट्स से आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है, because my notes are nothing but NCERT। हाँ, लेकिन अगर मैं कोई ऐसा कंपैरेटिव चार्ट बना के दे रही हूँ वो आपके लिए हेल्पफुल होगा, वो आप अलग से रख सकते हो। पीडीएफ में दे दूंगी ताकि आपको कुछ रेफरेंस देखना हो, कुछ देखना पड़े, आपको मेरे Telegram के ऊपर उसकी पीडीएफ मिल जाए। और dpps तो मैंने बता दी है, प्रॉपरली वेल डिजाइंड होंगी, पीवाईक्यूज प्लस जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आ सकते हैं वो चीज़ें होंगी। I am in between of my final year MBBS exams, but still I am here working hard for you. अभी जस्ट क्लास से आई हूँ, कुर्ती मैंने इसीलिए पहन रखी है, मैं जस्ट क्लास से आई हूँ। मैं तुमको अपनी आ, हम लोग की क्लास हुई थी बिकॉज थोड़ा रिवीजन करा रहे थे टीचर, मैं तुमको अभी वीडियो भी दिखा सकती हूँ। एग्जैक्टली टुडे फोर इलेवन पी एम और अभी सिक्स ट्वेंटी टू है। दिस वॉज द क्लास. उसके बाद फाइव थर्टी तक ख़त्म हुई, आई आते ही पूरा प्लान किया, सिक्स ट्वेंटी टू पे ये वीडियो बन रही है और शायद पौने सात तक आप तक डिलीवर हो चुकी होगी। ऑल आई वांट इज तुम्हारा सिलेक्शन। दो बच्चे आएंगे, पांच बच्चे आएंगे, मेरे को उससे कोई मतलब नहीं है, मेरे को वो दो से ही खुशी मिल जाएगी, पर वो डेडिकेशन के साथ आ जाना। आए हैं लेके जाएंगे। मेरे को पता है कि लास्ट में मेरी क्या सिचुएशन थी, मेरे को हेल्प मिल जाती। That's the only motive for me कि तुम लोगों के लिए जो मुझे कमी लगती थी कि काश टीचर ऐसा होता, I want to be that teacher. काश मेरी एक बड़ी बहन होती, I want to be that sister. That's all. ठीक है, कल मिलते हैं इस रिकॉर्डेड लेक्चर के साथ, एंड परसों से शाम पाँच बजे लाइव तीन चैप्टर्स तीन दिन में ख़त्म कर देंगे। वो तीन दिन के बाद तुम मेरे को बता देना what you want from me. ये जो आपको प्लान दिया है उसमें आपके यहाँ जो तीन चैप्टर्स हैं, ये तीन चैप्टर्स इसके ख़त्म आपके हो जाएंगे। फिर जो आपका हुक्म जी सर आंखों पर, वही फॉलो किया जाएगा। Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद।